हलो बच्चों वेल्कम ट्यूपतों टूटियोल्स बच्चे इस वीडियो में मैं इक in different integration लेकरा हूँ कौना इस्क्रीन पर विवाहोगा हूँ इसको है इस translate किया जाएगा इस वीडियो में ठीक है एड इस से रिलेटर जो भी Mitset peset उसको भी सीखने की आपन कोसिस करेंगे जो भी formula आएगा बीच में उसको भी मैं discuss करूँगा इस complete video में तो सारी चीज़ आपको video में discuss किया जाएगा तो video के end तक बने रहिए end चीज़ों को अच्छे से सीखिए चलो फिर start करते हैं ठीक है देखो यह आपका integration है आपके सामने ठीक है जो सबसे first step बच्चा इस integration में होता है that is integration of under root cos 2x से उपर भी multiply करो नीचे भी multiply करो ठीक है तो उपर क्या बना आपका this is cos 2x नीचे क्या बना sin x और एक under root of cos में 2x आ गया dx के लिए देखिए अब next step यहाँ पे sin x है तो उपर cos 2x में अगर एक formula यूज करें हापन कौन सा formula एक identity होती है 1- cos 2x is equal to 2 times of sin square x cos 2x के बदले आप लिख सकतो this is 1-2 times of sin square x denominator is sin x under root of cos 2x इन सब के साथ यहाँ पे क्या आ रहा है dx आ रहा है next step i is equal इसी को आप 2 integration में convert कर सकतो तो जैसे ही दो integration में convert करो तो जैसे ही दो integration में convert करो तो जैसे ही dx upon में sin x under root of cos 2x minus 2 times integration of sin x हो गया और नीचे आ गया under root of cos 2x तो उपर sin x है तो नीचे cos square के term में लिख सकते है तो cos 2x को आप लिख सकतो 2 times of cos square x minus 1 dx यह मुझे लगता है second वाला integration तो अब हर एक बच्चे को दिख रहा होगा क्या करेंगे second वाले integration में put करेंगे आपन cos x is equal to t क्योंकि cos x के derivative में minus sin x आएगा तो sin x dx dt नीचे आपका t gator में दिख रहा होगा चीज़े ठीक है मैं लिख दूँगा अगले step में यहाँ पर थोड़ा और अभी सोचने की जरूरत है देखिए देखिए अब यह जो first वाला integration बना बच्चा इसको अब कैसे कर सकते हैं थोड़ा दिमाग लगाते हैं देखो अगर इस cos 2x को अपन लिख दें under root के अंदर cos square x minus sin square x ठीक है तो under root के अंदर cos square x minus sin square x formula है तो लिखी सकते हैं उपर dx है और नीचे sin x है i is equal to integration of और अब मैं बोल रहा हूँ इसमें से sin square x को बाहर ले लो क्योंकि जैसे ही under root के अंदर से sin square x को बाहर नहीं गालोगे तो यहां क्या बनेगा under root के अंदर cos square x minus 1 sin square x बाहर लिया तो बाहर sin x आ जाएगा और एक sin already है तो यहां पर समझभार हो sin square बन गया और sin square उपर जाएगा तो क्या बनाएगा cos square x this is dx मैं दोनों का फॉर्मेट बना के छोड़ा है अभी फॉर्मेट इतना असान सा दिख रहा होगा इसका अगर आप integrate कीजेगा बच्चा यह अलग से integrate कीजे दूसरा वाला integration और पहले वाले को भी अलग से integrate कीजे मैं दोनों में t ही मान रहा हूँ ठीक है बस आप ऐसा मन समझ लिजेगा दोनों t सेम है दोनों t अलग अलग है चलिए तो यहाँ पे cos x को मान लेते हैं t चलिए यहाँ पे cortex को मान लेते हैं जिसको t मानते हैं जिसको भी substitute कीजेगा उसी को differentiate करते हैं टेक्निकली तो यही होता है integration में तो cos x का differentiation this is minus sin x d x is equal to dt के लिए आगे solve करते हैं sin x dx minus dt plus में 2 times integration of dt upon में under root के अंदर 2t square minus 1 के लिए रहे हैं यह अपना formula है अब आपका कौन सा formula है तो एक ln में formula होता था आपका मतलब एक जो extender formula होता है under root के अंदर x square minus a square का वही formula है तो इसको आप लिख सकते हैं 2 times ln bracket में root 2t plus under root के अंदर 2t square minus 1 नीचे root 2 भी आएगा और plus में c यहाँ पर अगर cortex को g बाना है इसी को differentiate करेंगे तो this is minus में caosic square x d x is equal to d g इसको अगर solve पीज़े caosic square x d x minus d g upon में under root के अंदर g square minus 1 वह आपसे formula उसी type का बनाई है तो now result अगर लिखें तो i is equal to minus में ln bracket में g plus under root के अंदर g square minus 1 this is plus में यह सारा result है अब यहीं पर सारा put कर दीज़े क्योंकि answer तो आप t और g के term में put करोगे नहीं ठीक है तो answer कैसे लिखोगे i is equal to minus ln g is cortex तो cot x plus under root के अंदर cot square x minus 1 2 by root 2 ln bracket में root 2 यहाँ पर क्या put के था आपने t के बदले cos x under root के अंदर 2 times cos square x minus 1 plus में c this is your answer clear है तो यह आपका पूरा integration होगा इस पार्ट का आपको दिख रहा होगा 2-3 step जो starting का है वो सोचने वाला है इतना आसान नहीं था कि आप direct यह सोचो कि first step में rationalize करना है under root को first step में rationalize करना then 2 integration में convert करके इस तरह से सोचना थोड़ा यह मुस्किल है ठीक है इसलिए मैंने video बनाया इस पे क्योंकि मुझे पता है इस चीज है शुकिल है बार-बार इस integration में काफी बच्चों को dot आता है और काफी बच्चे class में पूछते भी है कि sir इसको कैसे solve करेंगे इसलिए मैंने ये video बनाया इस integration पे ठीक है बच्चा तो खतम करते हैं इस video को यहाँ पे and आपको description box में अपने channel का facebook page का link, instagram page का link, telegram page का link मिल जाएगा telegram page पे हम लोग daily by quiz वगरा post करते हैं questions paper वहाँ पे post किया जाता है and discussion किया जाता है तो आप चाहो तो वहाँ पे भी हम लोगों से connect हो सकते हो और चीजें सीख सकते हो So stay tuned on crypto tutorial, please like the video, subscribe the channel and hit the bell icon for instant notification, thank you very much